हेलो माय यूट्यूब फैमिली तो आज मैंने कई प्रकार के भोजन बनाए हैं, बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही कम तेल मसालों में। तो आप लोग वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो यहाँ पे मैंने बनाया है सेवैयाँ। तो आगे वीडियो में देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे मैं बनाई हूँ आलू और टमाटर की सब्ज़ी। फिर ये थोड़ा सा मैंने बनाया था मतलब गोईठा मतलब पनडुब्बी और यहाँ पे इमली की चटनी और ये पूड़ी मतलब कुछ मैंने पूड़ियाँ तली थी और ये बनाए थे बच्चे के नाश्ते के लिए, लंच के लिए और मतलब pasta. और यहाँ पे मैंने छः सात रोटी सेके थे। फिर यहाँ तो स्टार्ट करते हैं फ्रेंड, पहले मतलब बच्चे का लंच बनाएंगे। तो बहुत ही कम तेल में बनाएंगे लंच। तो वैसे pasta और मैगी बच्चों को बहुत पसंद आता है तो हम ऐसे कभी-कभी बनाते हैं। डेली में रोटी सब्ज़ी या फिर पराठे। तो यहाँ पे मैंने बनाया ब्लैक टी। तो ब्लैक टी मेरा पक रहा है। फादर इन लॉ को ब्लैक टी बहुत पसंद है तो pasta बनाने स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई रख दिया है, डालेंगे थोड़ा सा एकदम तेल, क्योंकि एकदम सादा बनाना है, बिना मतलब मिर्चा भी एक भी नहीं डालेंगे, प्याज भी नहीं डालेंगे। देखिए मैंने थोड़ा सा लगभग डेढ़ चम्मच के करीब तेल डाला है, क्योंकि बच्चे को ज़्यादा तीखा वीखा नहीं पसंद होता है। तो यहाँ पे मैंने डाला है थोड़े से जीरा, थोड़ा सा हींग डालूँगी। मैंने आधा टमाटर कट करके रखा है और थोड़े से फ्रेश मटर लिया है मैंने। तो यहाँ पे मैंने थोड़े से मटर और आधा टमाटर डाली हूँ। तो पा, pasta में इसका स्वाद बहुत अच्छा लगता है। और ये देखिए बहुत तेज़ छटकने लगा था तो मैं ढक दी हूँ। यहाँ पे टमाटर और मटर पक गया है अच्छे से। तो हमने साथ में ही यहाँ पे थोड़े से इमली की चटनी डाले हैं, थोड़े से चटपटे के लिए। साथ ही में डालेंगे थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार और हल्दी थोड़ा डालेंगे कलर के लिए। इसको मिक्स करेंगे, भूनते हुए पकाएंगे इसको। लगभग ये पक ही चुका है तो अब डाल देंगे इसमें हम जो उबला हुआ हम लोग pasta रखे थे। तो यहाँ पे देखिए सारी सामग्री पक गई है। तो यहाँ पे डाल देते हैं pasta. तो pasta एकदम सिंपल बनाया है मैंने। मेरे बाबू को ऐसा मतलब बहुत अच्छा लगता है उसको, क्योंकि तीखा नहीं रहता है इसलिए।
इसके बाद मैं बनाऊंगी मतलब Aalu tamatar ki sabji और एक साइड मैंने दूध पकने के लिए सेवइयाँ रखूँगी। तो ये देखिए pasta रेडी होने वाला है। फाइनली यहाँ पे हो गया रेडी pasta. तो इसको अलग प्लेट में निकाल करके मैं सेम कढ़ाई में फिर से Aalu tamatar ki sabji बनाऊंगी। तो मैंने ज़्यादा बर्तन मतलब <laughs> यूज़ भी नहीं किया है धुलने की वजह से, तो मैं कढ़ाई उसी में बना रही हूँ Aalu tamatar ki sabji. तो यहाँ पे लगाया मैंने पचफोरन का तड़का, थोड़े से डाले हींग, तो ऐसे भी बहुत स्वादिष्ट लगता है। तो यहाँ पे मैंने आलू को कट करके धुल करके रख लिया था। तो यहाँ पे छौंक दी हूँ, इसको चला करके ढक देंगे। तो यहाँ पे तो इसको ढक देना है फ्रेंड। बहुत ईजिली बहुत झटपट से बन जाता है। तो देखिए मैं बहुत कम तेल मसाले में बना रही हूँ। तो इसको ढक दिया मैंने। मेरा ब्लैक टी भी पक गया है, तो इसको मतलब छान लेते हैं। यहाँ पे देखिए pasta एकदम मस्त वाला रेडी हो गया है। देखिए बहुत अच्छा लग रहा था, एकदम मतलब चटपटा सा। तो यहाँ पे देखिए मैं सेवइयाँ ली हूँ एक पैकेट, दूध रख दिया है मैंने बॉयल होने के लिए। तो यहाँ पे देखिए Aalu tamatar ki sabji में मैंने अदरक लहसुन मिर्चा प्याज का पेस्ट डाल दिया है, पक रहा है। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा मसाला और हल्दी नमक मैं डाल दी थी, मैं वीडियो शूट नहीं कर पाई। तो यहाँ पे पक रहा है एक साइड दूध। तो यहाँ पे आटा तब तक लगा लेते हैं पूड़ी और रोटी के लिए। तो यहाँ पे मैं आटा लगा ली हूँ। इधर सब्जी भी पक गया है, गाढ़ी सी हो गई है सब्जी। तो अब इसको सब्जी को भी उतार देंगे। मेरे पास धनिया अवेलेबल नहीं था तो मैंने धनिया, हरा धनिया नहीं डाला है इसमें। तो यहाँ पे मैंने छः सात रोटी भी सेक लिया, इधर पूड़ी भी बना रही हूँ। देखिए पूड़ी एकदम फुली फुली बन रही है फ्रेंड, बहुत ही सॉफ्ट सॉफ्ट। तो जब तेल एकदम अच्छे से गर्म हो जाए तब पूड़ियाँ डालिए, बहुत अच्छे से होता है। आटा मैंने दस बीस मिनट पहले ही सान करके रख लिया था गूँथ करके। तो यहाँ पे देखिए पूड़ियाँ एकदम अच्छे से फूल गई है, नीचे से अच्छे से लाल हो जाएगी तो मैं इसको पलट दूँगी। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से फूला हुआ है, एकदम फुली फुली पूड़ी बन रही है। तो यहाँ पे मैंने देखिए मैंने एक साथ कई सारे <laughs> तीन तीन पूड़ियाँ निकाली हूँ कढ़ाई में से। तो यहाँ पे फाइनली पूड़ी रेडी हो गया है, सारी पूड़ी फुली फुली बनी है। तो यहाँ दूध खौल चुका है तो डाल देते हैं स्वाद अनुसार चीनी। अब भून लेते हैं सेवइयाँ।
सेवइयाँ अच्छे से ब्राउन होने तक भुने देसी घी में। यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स मैंने कट करके रखा है और ये मखाने के अलावा है। तो मैंने ड्राई फ्रूट्स को भी सेवइयाँ के देखिए अच्छे से पक गया था थोड़े, तो मैं डाल के इसको भी थोड़ा सा भून लूँगी। जो इसका क्रंच होता है बहुत अच्छा लगता है सेवइयाँ में ड्राई फ्रूट्स का। तो फाइनली मैंने सब कुछ डाल दिया है इसमें। तो इधर देखिए pasta हो गया, पूड़ी हो गया।